आश्राम लेकूम वीवर्स, रेलकम ठूमा चैनल इंस्टेडियो में हम बात करेंगे खूब से यह ड्रामे की एपिसोड 26 के बारे में कि एपिसोड 26 में क्या होने जा रहा है एपिसोड 26 में हम देखेंगे के मायरा चुड़े जिसने बाहिए खाना खाने की आदत ही डाल ली वो फिर से समर के साथ रेस्टोरेंट पे जाएगी और वहाँ जाकर समर से कहेगी तुम फिर मुझे वही जगा पर ले आयो क्योंकि वो एक ममुली सा रेस्टोरेंट है तो समर उसे कहेगा मैं डेली तुमें किसी बड़े रेस्टोरेंट में खानक लाने नहीं लेके जा सकता और तुम्हें इसी तरह मेरे साथ अरज़ेस्ट करना होगा तो दूसरी तरह हम देखेंगे के माईरा के सास माईरा को काम करने का कहेगी तो माईरा में कम्मी जब से गया आई है काम को हाथ नहीं लगाती और समर की दूसरी बीवी दिलकिश बिचारी को ही सारा काम देखना पड़ता है दिलकिश के सास जो दिलकिश का बहुत इहसास करती है वो मायरा को कहेगी बेशक्त तुम्हें समर्ने काम करने से मना किया है लेकिं तुम्हें करके काम करने पड़ेंगे और मायरा चुडेल को अचानक ही कुछ हो जाता है और वो बेहोश होकर किनने लगती है तो डॉक्टर को बिलाया जाता है कि मायरा को पता नहीं क्या हो गया शमर कहेगा रात भी मायरा ने खाना नहीं खाया इसलिए थोड़ी कमजोरी है तो डॉक्टर कहेगी अब आपको ख्यार लखना पड़ेगा कि मायरा को किसी किसम की कमजोरी ना हो क्योंकि मायरा गुड न्यूस देने वाली है और यह सब हम देखेंगे एपिसोड 26 में मेरे आपको आज का रिव्यू अच्छा लगा होगा परको मेरे रिव्यू अच्छे लग रहे हैं तो प्लिए सब्सक्राइब कर ले मेरा चैनल और बेल आईकॉन पर ज़रूर क्रिक कर ले ताकि आपको डिली निव रिव्यू का नोटिफिकेशन मिल सके मिलते हैं नेक्स वीडियो में अलाहाफीज अश्राम लेकूम विवर्स वेल्कम ठुमा चैनल इंस वीडियो में हम बात करेंगे खुब से यह ड्रामे की एपिसोड 26 के बारे में कि एपिसोड 26 में क्या होने जा रहा है एपिसोड 26 में हम देखेंगे कि मायरा चुड़े जिसने बाहिए खाना खाने की आदत ही डाली वो फिर से समर के साथ रेस्टोरेंट में जाएगी और वहाँ जाकर समर से कहेगी तुम फिर मुझे वही जगा पर ले आयो क्योंके वो एक ममूली सा रेस्टोरेंट है तो समर उसे कहेगा मैं डेली तुम्हें किसी बड़े रेस्टोरेंट में खानक लाने नहीं लेके जा सकता और तुम्हें इसी तरह मेरे साथ अर्जस्ट करना होगा तो दूसरी तरह हम देखेंगे के मायरा के सास मायरा को काम करने का कहेगी तो मायरा में कम्मी जब से गया आई है काम को हाथ नहीं लगाती और समर की दूसरी बीवी दिलकिश बिचारी को ही सारा काम देखना पड़ता है दिलकष के सास जो दिलकष का बहुत इहसास करती है वो मायरा को कहेंगी बेशप तुम्हें समर्ने काम करने से मना किया है लेकिं तुम्हें करके काम करने पड़ेंगे और मायरा चुड़ेल को अचानक ही कुछ हो जाता है और वह विhoश होकर तिनने लगती है तो डॉक्टर को बिलाया जाता है कि मायरा को पता नहीं क्या हो गया शमर कहेगा रात भी मायरा ने खाना नहीं खाया इसलिए थोड़ी कमजोरी है तो डॉक्टर कहेगी अब आपको ख्यार लखना पड़ेगा कि मायरा को किसी किसम की कमजोरी ना हो क्योंके मायरा गुड न्यूस देने वाली है और यह सब हम देखेंगे एपिसोड 26 में में आपको आज का रिव्यू अच्छा लगा होगा तक मेरे रिव्यू अच्छे लगने हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले मेरा चैनल और बेल आईकौन पे ज़रूर क्लिक कर लें ताकि आपको डेली न्यू रिव्यू का नोटिफिकेशन मिल सकें मिलते हैं नेक्स वीडियो में अलाहाफीज अश्रामलेकूम वीवर्स वेलकम तो माय चैनल इंस वीडियो में हम बात करेंगे खूब सी एड्रामे की एपिसोड 26 के बारे में कि एपिसोड 26 में क्या होने जा रहा है एपिसोड 26 में हम देखेंगे के मायरा चुडे जिसने बाहिए खाना खाने की आदत ही डाल ली वो फिर से समर के साथ रेस्टोरेंट पे जाएगी और वहाँ जाकर समर से कहेगी तुम फिर मुझे वही जगा पर ले आयो क्योंकि वो एक ममूली सा रेस्टोरेंट है तो समर उसे कहेगा मैं डेली तुम्हें किसी बड़े रेस्टोरेंट में खानक लाने नहीं लेके जा सकता और तुम्हें इसी तरह मेरे साथ अड़ेस्ट करना होगा तो दूसरी तरह हम देखेंगे के माईरा के सास माईरा को काम करने का कहेगी तो माईरा में कम्मी जब से गया आई है काम को हाथ नहीं लगाती और समर की दूसरी बीवी दिलकिश बिचारी को ही सारा काम देखना पड़ता है दिलकिश के सास जो दिलकिश का बहुत एहसास करती है वो मायरा को कहेगी बेशक तुम्हें समर्ने काम करने से मना किया है लेकिन तुम्हें करके काम करने पड़ेंगे और मायरा चुडेल को अचानक ही कुछ हो जाता है और वो बेहोश होकर किरने लगती है तो डॉक्टर को बिलाया जाता है कि मायरा को पतानी क्या हो गया शमर कहेगा रात भी मायरा ने खाना नहीं खाया इसलिए थोड़ी कमजोरी है तो डॉक्टर कहेगी अब आपको ख्यार रखना पड़ेगा कि माईरा को किसी किसम की कमजोरी ना हो क्योंकि माईरा गुड न्यूस देने वाली है और यह सब हम देखेंगे एपिसोड 26 में मीरे आपको आज का रिव्यू अच्छा लगा होगा और अगर मेरे रिव्यू अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले मेरा चैनल और बेल आइकॉन पे ज़रूर क्लिक कर ले ताकि आपको डेली निव रिव्यू का नोटिफिकेशन मिल सके मिलते हैं नेक्स रिडियो में आला हाफीज अश्राम लेकूम विवर्स रेलकम ठूमा चैनल इंस्टेडियो में हम बात करेंगे खूब से यह ड्रामे की एपिसोड 26 के बारे में कि एपिसोड 26 में क्या होने जा रहा है एपिसोड 26 में हम देखेंगे कि मारा चुड़े जिसने बाहिए खाना खाने की आदत ही डाल ली वो फिर से समर के साथ रेस्टोरेंट पे जाएगी और वहाँ जाकर समर से कहेगी तुम फिर मुझे वही जगा पर ले आयो क्योंकि वो एक ममूली सा रेस्टोरेंट है तो समर उसे कहेगा समर उसे कहेगा मैं डेली तुमें किसी बड़े रेस्टोरेंट में खानक लाने नहीं लेके जा सकता और तुमें इसी तरह मेरे साथ अरज़ेस्ट करना होगा तो दूसरी तरह हम देखेंगे के मारा के सांस मारा को काम करने का कहेगी तो मायरा नकमी जब से गया आई है काम को हाथ नहीं लगाती और समर की दूसरी बीवी दिलकिश बिचारी को ही सारा काम देखना पड़ता है दिलकिश के सास जो दिलकिश का बहुत एहसास करती है वो मायरा को कहेगी बेशब तुम्हें समर ने काम करने से मना किया है लेकिन तुम्हें करके काम करने पड़ेंगे और मायरा चुडेल को अचानक ही कुछ हो जाता है और वो बेहोश होकर किनने लगती है तो डॉक्टर को बिलाया जाता है कि मायरा को पतानी क्या हो गया शमर कहेगा रात भी मायरा ने खाना नहीं खाया इसलिए थोड़ी कमजोरी है तो डॉक्टर कहेगी अब आपको ख्यार लखना पड़ेगा कि मायरा को किसी किस्तम की कमजोरी ना हो क्योंकि मायरा गुड न्यूस देने वाली है और यह सब हम देखेंगे एपिसोड 26 में मेरा आपको आज का रिव्यू अच्छा लगा होगा परको मेरे रिव्यू अच्छे लग रहे हैं तो प्लिए सब्सक्राइब कर ले मेरा चैनल और बेल आइकॉन पर ज़रूर क्रिक कर ले ताकि आपको डिली न्यू रिव्यू का नोटिफिकेशन मिल सके मिलते हैं नेक्स वीडियो में अलाहाफीज अश्राम लेकूम विवर्स वेलकम ठो माई चैनल इसमेडियो में हम बात करेंगे खुब से यह ड्रामे की एपिसोड 26 के बारे में कि एपिसोड 26 में क्या होने जा रहा है एपिसोड 26 में हम देखेंगे कि मायरा चुड़े जिसने बाहिए खाना खाने की आदत ही डाली वो फिर से समर के साथ रेस्टोरेंट में जाएगी और वहाँ जाकर समर से कहेगी तुम फिर मुझे वही जगा पर ले आयो क्योंके वो एक ममूली सा रेस्टोरेंट है तो समर उसे कहेगा मैं डेली तुम्हें किसी बड़े रेस्टोरेंट में खानक लाने नहीं लेके जा सकता और तुम्हें इसी तरह मेरे साथ अर्जेस्ट करना होगा तो दूसरी तरह हम देखेंगे के मायरा के सास मायरा को काम करने का कहेगी तो मायरा में कम्मी जब से गया आई है काम को हाथ नहीं लगाती और समर की दूसरी बीवी दिलकिश बिचारी को ही सारा काम देखना पड़ता है दिलकिश के सास जो दिलकिश का बहुत एहसास करती है वो मायरा को कहेगी बेशक तुम्हें समर ने काम करने से मना किया है लेकिन तुम्हें करके काम करने पड़ेंगे वो मायरा तुडेल को अचानक ही कुछ हो जाता है और वो बहोश होकर पिरने लगती है तो डॉक्टर को बिलाया जाता है कि मायरा को पता नहीं क्या हो गया शमर कहेगा रात भी मायरा ने खाना नहीं खाया इसलिए थोड़ी कमजोरी है तो डॉक्टर कहेगी अब आपको ख्यार लखना पड़ेगा कि मायरा को किसी किसम की कमजोरी ना हो क्योंके माईरा गुड न्यूस देने वाली है और यह सब हम देखेंगे एपिसोड 26 में में आपको आज का रिव्यू अच्छा लगा होगा तक मेरे रिव्यू अच्छे लगने हैं तक मेरे सब्सक्राइब कर ले मेरा चैनल और बेल आईकौन पे ज़रूर क्लिक कर लें ताकि आपको डेली निव रिव्यू का नोटिफिकेशन मिल सकें मिलते हैं नेक्स वीडियो में अलाहाफीज अश्रामलेकूम वीवर्स वेलकम तो माई चैनल इस वीडियो में हम बात करेंगे खूब सी एड्रामे की एपिसोड 26 के बारे में कि एपिसोड 26 में क्या होने जा रहा है एपिसोड 26 में हम देखेंगे के मायरा चुडे जिसने बाहिए खाना खाने की आदत ही डाल ली वो फिर से समर के साथ रेस्टोरेंट पे जाएगी और वहाँ जाकर समर से कहेगी तुम फिर मुझे वही जगा पर ले आयो क्योंके वो एक ममूली साथ रेस्टोरेंट है तो समर उसे कहेगा मैं डेली तुमें किसी बड़े रेस्टोरेंट में खानक लाने नहीं लेके जा सकता और तुम्हें इसी तरह मेरे साथ अर्जेस्ट करना होगा तो दूसरी तरह हम देखेंगे कि मायरा के सास मायरा को काम करने का कहेगी तो कि मायरा में कम्मी जब से गया आई है काम को हाथ नहीं लगाती और समर की दूसरी बीवी दिलकिश बिचारी को ही सारा काम देखना पड़ता है दिलकिश के सास जो दिलकिश का बहुत एहसास करती है वो मायरा को कहेगी बेशक तुम्हें समर ने काम करने से मना किया है लेकिन तुम्हें करके काम करने पड़ेंगे और माईरा चुडेल को अचानक ही कुछ हो जाता है और बिहोश होकर किनने लगती है तो डॉक्टर को बिलाया जाता है के माईरा को बतानी क्या हो गया शमर कहेगा रात भी माईरा ने खाना नहीं खाया इसलिए थोड़ी कमजोरी है तो डॉक्टर कहेगी अब आपको ख्यार रखना पड़ेगा कि माईरा को किसी किसम की कमजोरी ना हो क्योंकि माईरा गुड न्यूस देने वाली है और यह सब हम देखेंगे एपिसोड 26 में मीरे आपको आज का रिव्यू अच्छा लगा होगा और अगर मेरे रिव्यू अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले मेरा चैनल और बेल आइकॉन पे ज़रूर क्लिक कर ले ताकि आपको डेली निव रिव्यू का नोटिफिकेशन मिल सके मिलते हैं नेक्स रिडियो में आला हाफीज अश्राम लेकूम विवर्स रेलकम ठूमा चैनल इंस्टेडियो में हम बात करेंगे खूब से यह ड्रामे की एपिसोड 26 के बारे में कि एपिसोड 26 में क्या होने जा रहा है एपिसोड 26 में हम देखेंगे कि मारा चुड़े जिसने बाहिए खाना खाने की आदत ही डाल ली वो फिर से समर के साथ रेस्टोरेंट पे जाएगी और वहाँ जाकर समर से कहेगी तुम फिर मुझे वही जगा पर ले आयो क्योंकि वो एक ममूली सा रेस्टोरेंट है तो समर उसे कहेगा समर उसे कहेगा मैं डेली तुमें किसी बड़े रेस्टोरेंट में खानक लाने नहीं लेके जा सकता और तुमें इसी तरह मेरे साथ अरजस्ट करना होगा तो दूसरी तरह हम देखेंगे के माईडा के सास माईडा को काम करने का कहेगी तो कि मायरा नकम्मी जब से गया आई है काम को हाथ नहीं लगाती और समर की दूसरी बीवी दिलकिश बिचारी को ही सारा काम देखना पड़ता है दिलकिश के सास जो दिलकिश का बहुत एहसास करती है वो मायरा को कहेगी बेशब तुम्हें समर ने काम करने से मना किया है लेकिन तुम्हें करके काम करने पड़ेंगे और मायरा चुडेल को अचानक ही कुछ हो जाता है और वो बेहोश होकर किरने लगती है तो डॉक्टर को बिलाया जाता है कि मायरा को पतानी क्या हो गया शमर कहेगा राट भी मायरा ने खाना नहीं खाया इसलिए थोड़ी कमजोरी है तो डॉक्टर कहेगी अब आपको ख्यार लखना पड़ेगा कि मायरा को किसी किसम की कमजोरी ना हो क्योंकि मायरा गुड न्यूस देने वाली है और यह सब हम देखेंगे एपिसोड 26 में मेरे आपको आज का रिव्यू अच्छा लगा होगा परको मेरे रिव्यू अच्छे लग रहे हैं तो प्लिए सब्सक्राइब कर ले मेरा चैनल और बेल आइकॉन पर ज़रूर क्रिक कर ले ताकि आपको डेली न्यू रिव्यू का नोटिफिकेशन मिल सके मिलते हैं नेक्स वीडियो में अलाहाफीज अश्राम लेकूम विवर्स वेलकम ठो माई चैनल इन्सेडियो में हम बात करेंगे खुब से यह ड्रामे की एपिसोड 26 के बारे में कि एपिसोड 26 में क्या होने जा रहा है एपिसोड 26 में हम देखेंगे कि मायरा चुड़े जिसने बाहिए खाना खाने की आदत ही डाली वो फिर से समर के साथ रेस्टोरेंट पे जाएगी और वहाँ जाकर समर से कहेगी तुम फिर मुझे वही जगा पर ले आयो क्योंके वो एक ममूली सा रेस्टोरेंट है तो समर उसे कहेगा समर उसे कहेगा वर टेली तुम्हें किसी बड़े रेस्टोरेंट में खानक लाने नहीं लेके जा सकता और तुम्हें इसी तरह मेरे तात अर्जस्ट करना होगा तो दूसरी तरह हम देखेंगे के मारा के सास मारा को काम करने का कहेगी तो मारा में कमी जब से गया आई है काम को हाथ नहीं लगाती और समर की दूसरी बीवी दिलकिश बिचारी को ही सारा काम देखना पड़ता है दिलकिश के सास जो दिलकिश का बहुत एहसास करती है वो मायरा को कहेगी बेशक तुम्हें समर ने काम करने से मना किया है लेकिन तुम्हें करके काम करने पड़ेंगे और मायरा तुडेल को अचानक ही कुछ हो जाता है और वो बहोश होकर पिरने लगती है तो डॉक्टर को बिलाया जाता है कि मायरा को पतानी क्या हो गया शमर कहेगा रात भी मायरा ने खाना नहीं खाया इसलिए थोड़ी कमजोरी है तो डॉक्टर कहेगी अब आपको ख्यार रखना पड़ेगा कि मायरा को किसी किसम की कमजोरी ना हो क्योंकि मायरा गुड नियूस देने वाली है और यह सब हम देखेंगे एपिसोड 26 में में आपको आज का रिव्यू अच्छा लगा होगा अगर मेरे रिव्यू अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले मेरा चैनल और बेल आईकॉन पर ज़रूर क्लिक कर ले ताकि आपको डेली नियू रिव्यू का नोटिफिकेशन मिल सके मिलते हैं नेक्स रिडियो में आला हाफीज अश्राम लेकूम वीवर्स वेलकम ठूमा चैनल इंसेडियो में हम बात करेंगे खूब से यह ड्रामे की एपिसोड 26 के बारे में कि एपिसोड 26 में क्या होने जा रहा है एपिसोड 26 में हम देखेंगे कि मायरा चुड़े जिसने बाहिए खाना खाने की आदत ही डाल ली वो फिर से समर के साथ रेस्टोरेंट पे जाएगी और वहाँ जाकर समर से कहेगी तुम फिर मुझे वही जगा पर ले आयो क्योंके वो एक ममूली सा रेस्टोरेंट है तो समर उसे कहेगा समर उसे कहेगा मैं डेली तुमें किसी बड़े रेस्टोरेंट में खानक लाने नहीं लेके जा सकता और तुमें इसी तरह मेरे साथ अरज़ेस्ट करना होगा तो दूसरी तरह हम देखेंगे के मायरा के सास मायरा को काम करने का कहेगी तो मायरा नकम्मी जब से गया आई है काम को हाथ नहीं लगाती और समर की दूसरी बीवी दिलकिश बिचारी को ही सारा काम देखना पड़ता है दिलकिश के सास जो दिलकिश का बहुत एहसास करती है वो मायरा को कहेगी बेशक्त तुम्हें समर ने काम करने से मना किया है लेकिन तुम्हें करके काम करने पड़ेंगे और मायरा चुडेल को अचानक ही कुछ हो जाता है और वो बेहोश होकर किनने लगती है तो डॉक्टर को बिलाया जाता है कि मायरा को पतानी क्या हो गया शमर कहेगा रात भी मायरा ने खाना नहीं खाया इसलिए थोड़ी कमजोरी है तो डॉक्टर कहेगी अब आपको ख्यार रखना पड़ेगा कि मायरा को किसी किसम की कमजोरी ना हो क्योंकि मायरा गुड न्यूस देने वाली है और यह सब हम देखेंगे एपिसोड 26 में मिलते हैं आपको आज का रेवियू अच्छा लगा होगा तो अच्छे लगने हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले मेरा चैनल और बेल आइकॉन पे ज़रूर क्लिक कर ले ताकि आपको डेली न्यू रीवियू का नोटिफिकेशन मिल सके मिलते हैं नेक्स वीडियो में अलाहाफीज अश्राम लेकूम विवर्स रेलकम ठो माई चैनल इन्स वीडियो में हम बात करेंगे खूब से यह ड्रामे की एपिसोड 26 के बारे में कि एपिसोड 26 में क्या होने जा रहा है एपिसोड 26 में हम देखेंगे कि मायरा चुड़े जिसने बाहिए खाना खाने की आदत ही डाल ली वो फिर से समर के साथ रेस्टोरेंट पे जाएगी और वहाँ जाकर समर से कहेगी तुम फिर मुझे वही जगा पर ले आयो क्योंके वो एक ममूली सा रेस्टोरेंट है तो समर उसे कहेगा मैं डेली तुम्हें किसी बड़े रेस्टोरेंट में खानक लाने नहीं लेके जा सकता और तुम्हें इसी तरह मेरे साथ अरज़ेस्ट करना होगा तो दूसरी तरह हम देखेंगे के मायरा के सास मायरा को काम करने का कहेगी तो कि मायरा में कम्मी जब से गया आई है काम को हाथ नहीं लगाती और समर की दूसरी बीवी दिलकिश बिचारी को ही सारा काम देखना पड़ता है दिलकिश के सास जो दिलकिश का बहुत एहसास करती है वो मायरा को कहेगी बेशक तुम्हें समर ने काम करने से मना किया है लेकिन तुम्हें करके काम करने पड़ेंगे और मायरा चुडेल को अचानक ही कुछ हो जाता है और वो बेहोश होकर किरने लगती है तो डॉक्टर को बिलाया जाता है कि मायरा को पता नहीं क्या हो गया शमर कहेगा रात भी मायरा ने खाना नहीं खाया इसलिए थोड़ी कमजोरी है तो डॉक्टर कहेगी अब आपको ख्यार रखना पड़ेगा कि मायरा को किसी किस्दम की कमजोरी ना हो क्योंकि माईरा गुड न्यूस देने वाली है और यह सब हम देखेंगे एपिजोड 26 में मेरे आपको आज का रिव्यू अच्छा लगा होगा तक मेरे रिव्यू अच्छा लग रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले मेरा चैनल और बेल आईकौन पे ज़रूर क्रिक कर लें ताकि आपको डेली निव रिव्यू का नोटिफिकेशन मिल सकें मिलते हैं नेक्स वीडियो में अलाहाफीज अश्रामलेकूम विवर्स वेलकम ठो माई चैनल इस वीडियो में हम बात करेंगे खूब से यह ड्रामे की एपिसोड 26 के बारे में कि एपिसोड 26 में क्या होने जा रहा है एपिसोड 26 में हम देखेंगे कि मायरा चुडे जिसने बाहिए खाना खाने की आदत ही डाली वो फिर से समर के साथ रेस्टोरेंट पे जाएगी और वहाँ जाकर समर से कहेगी तुम फिर मुझे वही जगा पर ले आयो क्योंके वो एक ममूली सा रेस्टोरेंट है तो समर उसे कहेगा मैं डेली तुम्हें किसी बड़े रेस्टोरेंट में खानक लाने नहीं लेके जा सकता और तुम्हें इसी तरह मेरे ताथ अड़ेस्ट करना होगा तो दूसरी तरह हम देखेंगे के मारा के सास मारा को काम करने का कहेगी तो मारा में कम्मी जब से गय आई है काम को हाथ नहीं लगाती और समर की दूसरी बीवी दिलकेश बिचारी को ही सारा काम देखना पड़ता है दिलकेश के सास जो दिलकेश का बहुत एहसास करती है वो मारा को कहेगी बेशक तुम्हें समर ने काम करने से मना किया है लेकिं तुम्हें करके काम करने पड़ेंगे और मारा चुडेल को अचनक ही कुछ हो जाता है और विखोश होकर तिरने लगती है तो डक्टर को बलाया जाता है कि मारा को पता नहीं क्या हो गया शमर कहेगा रात भी मारा ने खाना नहीं खाया इसलिए थोड़ी कमजोरी है तो डॉक्टर कहेगी अब आपको ख्यार रखना पड़ेगा कि मायरा को किसी किसम की कमजोरी ना हो क्योंकि मायरा गुड निउस देने वाली है और यह सब हम देखेंगे एपिसोड 26 में मीज़े आपको आज का रिव्यू अच्छा लगा होगा और अगर मेरे रिव्यू अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले मेरा चैनल और बेल आइकॉन पर ज़रूर क्लिक कर ले ताकि आपको डेली निउ रिव्यू का नोटिफिकेशन मिल सके मिलते हैं नेक्स रिडियो में आला हाफीज अश्राम लेकूम वीवर्स वेलकम ठूमा चैनल इंसे डियो में हम बात करेंगे खूब से यह ड्रामे की एपिसोड 26 के बारे में कि एपिसोड 26 में क्या होने जा रहा है एपिसोड 26 में हम देखेंगे कि मायरा चुड़े जिसने बाहिए खाना खाने की आदत ही डाल ली वो फिर से समर के साथ रेस्टोरेंट पे जाएगी और वहाँ जाकर समर से कहेगी तुम फिर मुझे वही जगा पर ले आयो क्योंके वो एक ममूली सा रेस्टोरेंट है तो समर उसे कहेगा समर उसे कहेगा मैं डेली तुमें किसी बड़े रेस्टोरेंट में खानक लाने नहीं लेके जा सकता और तुमें इसी तरह मेरे साथ अरज़ेस्ट करना होगा तो दूसरी तरह हम देखेंगे के मायरा के सास मायरा को काम करने का कहेगी तो मायरा नकम्मी जब से गया आई है काम को हाथ नहीं लगाती और समर की दूसरी बीवी दिलकिश बिचारी को ही सारा काम देखना पड़ता है दिलकिश के सास जो दिलकिश का बहुत एहसास करती है वो मायरा को कहेगी बेशक्त तुम्हें समर ने काम करने से मना किया है लेकिन तुम्हें करके काम करने पड़ेंगे और मायरा चुडेल को अचानक ही कुछ हो जाता है और वो बेहोश होकर किनने लगती है तो डॉक्टर को बिलाया जाता है कि मायरा को बतानी क्या हो गया शमर कहेगा रात भी मायरा ने खाना नहीं खाया इसलिए थोड़ी कमजोरी है तो डॉक्टर कहेगी अब आपको ख्यार रखना पड़ेगा कि मायरा को किसी किसम की कमजोरी ना हो क्योंकि मायरा गुड निउस देने वाली है यह सब हम देखेंगे एपिसोड 26 में मिलते हैं नेक्स वीडियो में अलाहाफीज अश्राम लेकूं वीवर्स रेलकम ठो माय चैनल इंस्टेडियो में हम बात करेंगे खूब सी एड्रामे की एपिसोड 26 के बारे में कि एपिसोड 26 में क्या होने जा रहा है एपिसोड 26 में हम देखेंगे कि मायरा चुड़े जिसने बाहिए खाना खाने की आदत ही डाल ली वो फिर से समर के साथ रेस्टोरेंट पे जाएगी और वहाँ जाकर समर से कहेगी तुम फिर मुझे वही जगा पर ले आयो क्योंके वो एक ममूली सा रेस्टोरेंट है तो समर उसे कहेगा समर उसे कहेगा मैं डेली तुमें किसी बड़े रेस्टोरेंट में खानक लाने नहीं लेके जा सकता और तुम्हें इसी तरह मेरे साथ अरजस्ट करना होगा तो दूसरी तरफ हम देखेंगे के मायरा के सास मायरा को काम करने का कहेगी तो मायरा नकमी जब से गय आई है काम को हाथ नहीं लगाती और समर की दूसरी बीवी दिलकश बिचारी को ही सारा काम देखना पड़ता है दिलकश के साथ जो दिलकश का बहुत एहसास करती है वो मायरा को कहेगी बेशब तुम्हें समर ने काम करने से मना किया है लेकिं तुम्हें करके काम करने पड़ेंगे और मायरा चुडेल को अचानक ही कुछ हो जाता है और वो बेहोश होकर किरने लगती है तो डाक्टर को बिलाया जाता है कि मायरा को पतानी क्या हो गया शमर कहेगा रात भी मायरा ने खाना नहीं खाया इसलिए थोड़ी कमजोरी है तो डाक्टर कहेगी अब आपको ख्यार रखना पड़ेगा कि मायरा को किसी किस्तम की कमजोरी ना हो क्योंकि मायरा गुड निउस देने वाली है और यह सब हम देखेंगे एपिसोड 26 में मेरे आपको ख्यार का रिव्यू अच्छा लगा होगा तक मेरे रिव्यू अच्छे लग रहे हैं तो प्लिए सब्सक्राइब कर ले मेरा चैनल और बेल आइकाउन पर ज़रूर क्रिक कर ले ताकि आपको डिली निउ रिव्यू का नोटिफिकेशन मिल सके मिलते हैं नेक्स वीडियो में अलाहाफीज अश्राम लेकूम वीवर्स रेलकम ठो मार चैनल इंसे डियू में हम बात करेंगे खूब से यह ड्रामे की एपिसोड 26 के बारे में कि एपिसोड 26 में क्या होने जा रहा है एपिसोड 26 में हम देखेंगे कि मारा चुड़े जिसने बाहिए खाना खाने की आदत ही डाल ली वो फिर से समर के साथ रेस्टोरेंट पे जाएगी और वहाँ जाकर समर से कहेगी तुम फिर मुझे वही जगा पर ले आयो क्योंके वो एक ममूली सा रेस्टोरेंट है तो समर उसे कहेगा समर उसे कहेगा मैं डेली तुम्हें किसी बड़े रेस्टोरेंट में खानक लाने नहीं लेके जा सकता और तुम्हें इसी तरह मेरे ताथ अरज़ेस्ट करना होगा तो दूसरी तरह हम देखेंगे के मारा के साथ मारा को काम करने का कहेगी मायरा नकमी जब से गया आई है काम को हाथ नहीं लगाती और समर की दूसरी बीवी दिलकश बिचारी को ही सारा काम देखना पड़ता है दिलकश के सास जो दिलकश का बहुत एहसास करती है वो मायरा को कहेगी बेश्क तुम्हें समर ने काम करने से मना किया है लेकिन तुम्हें करके काम करने पड़ेंगे और मायरा तुडेल को अचानक ही कुछ हो जाता है और वो बेहोश होकर खिरने लगती है तो डॉक्टर को बिलाया जाता है कि मायरा को पतानी क्या हो गया शमर कहेगा रात भी मायरा ने खाना नहीं खाया इसलिए थोड़ी कमजोरी है तो डॉक्टर कहेगी अब आपको ख्यार लखना पड़ेगा कि मायरा को किसी किसम की कमजोरी ना हो क्योंकि मायरा गुड निउस देने वाली है और यह सब हम देखेंगे एपिसोड 26 में मीरे आपको आज का रीवियू अच्छा लगा होगा तो अगर मेरे रीवियू अच्छे लगने हैं तो पनी सब्सक्राइब कर ले मेरा चैनल और बेल आइकोन पर ज़रूर क्लिक कर ले ताकि आपको डेली निउ रीवियू का नोटिफिकेशन मिल सके मिलते हैं नेक्स वीडियो में आलाहाफीज अश्रामलीकूम वीवर्स वेलकम थो माईचैनल इंस वीडियो में हम बात करेंगे खूब सी एर ड्रामे की एपिसोड 26 के बारे में कि एपिसोड 26 में क्या होने जा रहा है एपिसोड 26 में हम देखेंगे कि मायरा चुड़े जिसने बाहिए खाना खाने की आदत ही डाल ली वो फिर से समर के साथ रेस्टोरेंट पे जाएगी और वहाँ जाकर समर से कहेगी तुम फिर मुझे वही जगा पर ले आयो क्योंकि वो एक ममूली सा रेस्टोरेंट है तो समर उसे कहेगा समर उसे कहेगा मैं डेली तुम्हें किसी बड़े रेस्टोरेंट में खानक लाने नहीं लेके जा सकता और तुम्हें इसी तरह मेरे साथ अरज़ेस्ट करना होगा तो दूसरी तरह हम देखेंगे के मायरा के सास मायरा को काम करने का कहेगी तो माईरा मेंखमी जब से गय आई है काव को हाथ नहीं लगाती और समर की दूसरी बीवी दिलकिश बयचारी को ही सारा काम देखना पड़ता है दिलकिश के सास जो दिलकिश का बहुत एहसास करती है वो माईरा को कहेगी बेशक्त तुम्हें समर ने काम करने से मना किया है लेकिन तुम्हें करके काम करने पड़ेंगे और मायरा चुडेल को अचानक ही कुछ हो जाता है और वो बेहोश होकर किरने लगती है तो डॉक्टर को बिलाया जाता है कि मायरा को पतानी क्या हो गया शमर कहेगा रात भी मायरा ने खाना नहीं खाया इसलिए थोड़ी कमजोरी है तो डॉक्टर कहेगी अब आपको ख्यार रखना पड़ेगा कि मायरा को किसी किसम की कमजोरी ना हो क्योंकि मायरा गुड न्यूस देने वाली है और यह सब हम देखेंगे एपिसोड 26 में मिले आपको आज का रेवियू अच्छा लगा होगा तो मेरे रेवियू अच्छे लगने हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले मेरा चैनल और बेल आइकोन पे ज़रूर क्लिक कर ले ताकि आपको डेली न्यू रेवियू का नोटिफिकेशन मिल सके मिलते हैं नेक्स वीडियो में अलाहाफिस